ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। हम सभी तपस्या के मार्ग पर अग्रसर हैं। हमारी तपस्या राजयोग की तपस्या है। राजयोग में हमारा डायरेक्ट कनेक्शन है सुप्रीम से, परम सत्ता से, निराकार सर्वशक्तिवान से। उससे ही हमें शक्तियाँ मिलती हैं। जितना हमारा चित्त, मन और बुद्धि एकाग्र होंगे, उतनी ही हम उनसे अधिक शक्तियाँ ले सकेंगे, अपने मन को परमानंद की अनुभूतियों में रख सकेंगे। हम सभी को इस तपस्या का परम आनंद लेने के लिए प्योरिटी परम आवश्यक है। पवित्रता, ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य को शास्त्रों में, वेदों में बहुत बड़ी तपस्या माना जाता है। तपस्या लोग उसे भी समझते रहे जिसमें कुछ कठिनाइयाँ हों, साधना करनी पड़ती हो, साध लेना हो कर्मेंद्रियों को। परंतु हमारी तपस्या ऐसी तपस्या नहीं है। हमारी ब्रह्मचर्य की तपस्या बड़ी आनंदकारी है। उधर क्या था कि ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा करा दी, ब्रह्मचर्य में रहना है। किसी के संस्कार ब्रह्मचर्य के होते थे वो सफल हो जाते हैं, और किसी के नहीं होते हैं वो सफल नहीं होते। इसलिए अनेक संन्यासी महात्मा भी इस पथ से विमुख हो गए। परंतु सिद्धियाँ प्राप्त करने के लिए, शक्तियाँ प्राप्त करने के लिए, योग साधना को सफल करने के लिए ब्रह्मचर्य और फिर संपूर्ण पवित्रता, फिर संपूर्ण निर्विकारी स्थिति तक पहुंचना परम आवश्यक है, क्योंकि जिससे हम योग लगाते हैं वो परम पवित्र हैं। एब्सोल्युटली प्योर, प्योर भी ना कह के होली, वाइसलेस, पवित्रता के सागर, जिनसे योग लगाकर सभी आत्माएं पवित्र बन जाती हैं। तो जब उसके साथ हमें चलना है, उससे बुद्धि को कनेक्ट करना है, तो हमारी बुद्धि भी संपूर्ण पवित्र होनी ही चाहिए। इसलिए ये देखा जाता है जितनी जितनी जिसमें प्योरिटी है उतना उतना ही वो योग में सफल हैं। हमें अपनी प्योरिटी को हठपूर्वक नहीं, योग साधना के बल से नेचुरल रूप देना है। इसमें पहली साधना है हमारी देह से न्यारे होने का अभ्यास। अब जो शास्त्रों के अनुसार ब्रह्मचर्य पालन अपनाते हैं वो कोई अशरीरी होने का या सोल कॉन्शियस होने का अभ्यास नहीं करते हैं।
ये एक कमी रह जाती है। वो आत्मिक दृष्टि का भी अभ्यास नहीं करते, वो आँखें बंद कर लेते हैं। पर बाबा ने हमें सिखाया, तुम्हें आँखें बंद नहीं करनी, तुम्हें आँखें खोलनी है। बंद तो पहले से ही थी, अज्ञान में आँखें बंद हो गई थी। अब इन आँखों से निराकार आत्मा को देखो। तो जब अशरीरीपन और आत्मिक दृष्टि का अभ्यास होने लगता है तो प्योरिटी बहुत नेचुरल हो जाती है। दूसरी चीज, हमें बहुत डीपली ये रियलाइज करना है कि मैं आत्मा परम पवित्र हूँ। स्वीकार करें अपनी इस क्वालिटी को। That purity is my original nature. मैं संपूर्ण पवित्र हूँ। ये विकार तो बाद में आए हैं, बाकी तो मेरा मूल स्वरूप संपूर्ण पवित्र है। जैसे जैसे हम ये तपस्या करेंगे, ये हमारी तपस्या है। हठपूर्वक कुछ करना हमारी तपस्या नहीं है। जड़ी बूटियाँ खाकर कर्मेंद्रियों को शीतल कर लेना वो भी हमारी तपस्या नहीं है। हम तो स्वराज्य अधिकारी बनकर कर्मेंद्रियों के राजा बन जाते हैं, उनके मालिक बन जाते हैं। तो हम ये तीन साधनाएँ करेंगे सोल कॉन्शियस होने की, और उसके लिए मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ, मन बुद्धि की मालिक हूँ और कर्मेंद्रियों की मालिक हूँ, संस्कारों की मालिक हूँ। बहुत गहरी फीलिंग ये हमें करनी है। और फिर सभी आत्माएँ हैं, ये देह सुंदर देह, ये वस्त्र है, किसी का कैसा वस्त्र है, किसी का कैसा वस्त्र है, हमें आत्मिक दृष्टि रखनी है। तो इस तरह यदि हम साधना को बढ़ाएँगे तो हमारी पवित्रता की साधना सरल हो जाएगी, आनंदकारी हो जाएगी। तो योग की साधना करने के साथ साथ हमें पवित्रता की साधना भी चालू रखनी है। कहीं ऐसा ना हो कि उधर हम योग से शक्तियाँ लेते रहें, इधर व्यर्थ संकल्पों में शक्तियाँ खोते रहें। तो आओ हम सभी संपूर्ण पवित्र बनकर योग का परम आनंद लें।
बहुत बहुत थैंक्स. ओम शांति।